पहली सुर्खी का संबंध भारत के स्वतंत्रता दिवस से है। भारत की आज़ादी के पचहत्तर साल पूरे होने पर विदेशी मीडिया में क्या लिखा गया, एक एक कर जान लेते हैं। पाकिस्तानी अखबार डॉन ने सुर्खी चलाई, In Independence Day address P M Modi says India aims to become a developed nation in twenty five years. स्वतंत्रता दिवस के भाषण में पीएम मोदी ने कहा कि भारत अगले पच्चीस सालों में विकसित राष्ट्र बनने की तरफ बढ़ रहा है। डॉन ने पीएम मोदी के भाषण के कुछ हिस्से का जिक्र अपनी रिपोर्ट में किया है। इसमें पीएम मोदी के संकल्पों और भाषण की दूसरी जरूरी बातों को जगह दी गई है। इसमें मेक इन इंडिया के तहत बनी विशेष तोप को शामिल किया है। अखबार ने लिखा, पंद्रह अगस्त के मौके पर मोदी की मेक इन इंडिया पॉलिसी के तहत बने होवित्जर के जरिए इक्कीस तोपों की सलामी दी गई। ब्रिटिश अखबार गार्डियन ने सुर्खी लिखी, Modi pledges to make India a developed country in twenty five years on partition anniversary. Modi ने विभाजन की सालगिरह पर भारत को अगले पच्चीस सालों में विकसित देश बनाने का संकल्प लिया। अखबार ने अपनी रिपोर्ट में लिखा, मोदी ने अपने भाषण में अपने पड़ोसियों पाकिस्तान और चीन के साथ तनावपूर्ण संबंधों या उनके सुधार का जिक्र नहीं किया। पीएम मोदी ने भारत की एकता की बात तो की, लेकिन उन आलोचकों का जवाब नहीं दिया जो दो हज़ार चौदह के बाद से भारत के कमजोर होते लोकतंत्र की बात कहते आ रहे हैं। ये आलोचक पीएम मोदी पर राजनीतिक शक्ति का इस्तेमाल कर भारत की लोकतांत्रिक स्वतंत्रता को कमजोर कर हिंदू राष्ट्रवादी एजेंडे को आगे बढ़ाने का आरोप भी लगाते हैं। अरब न्यूज ने सुर्खी लगाई, P M Modi pledges to make India developed country in twenty five years. P M Modi ने पच्चीस साल में भारत को विकसित देश बनाने का संकल्प लिया। अरब न्यूज ने भी पीएम मोदी के भाषण का कुछ अंश छापा, लेकिन इसके साथ कुछ विशेषज्ञों की टिप्पणी को भी अखबार में प्रमुखता दी। मसलन लेखक भगवान दास मोरवाल ने मोदी के भाषण को दूरदृष्टिहीन बताया। इतिहासकार आदित्य मुखर्जी ने अरब न्यूज से कहा कि भारत उस विपरीत दिशा में आगे बढ़ रहा है जिस दिशा में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने देश को स्थापित किया था। इसके अलावा अरब न्यूज ने लिखा, भारत में पिछले कुछ वक्त में अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा में वृद्धि देखी गई है। ऐसे ही कई हमले हिंदू राष्ट्रवादियों ने किए, लेकिन पीएम मोदी ने दो हज़ार चौदह में सत्ता संभालने के बाद ऐसी घटनाओं में चुप्पी साधी रही। बीबीसी ने सुर्खी लगाई, Independence Day speech, P M Narendra Modi calls on Indians to fight misogyny. P M Modi ने भारतीयों से कुप्रथाओं से लड़ने का आह्वान किया। अमेरिकी अखबार the Washington post ने सुर्खी लगाई, India celebrate seventy five years since independence amid hope and tension. तनाव और आशा के बीच भारत ने आज़ादी के पचहत्तर साल पूरे होने का जश्न मनाया। अखबार ने लिखा, आज़ादी के इस जश्न में भारत के राजनीतिक और धार्मिक तनाव छुपे हुए हैं। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन ये कमज़ोर हुआ है। भारत में हिंदू राष्ट्रवाद पिछले कुछ वक्त में बढ़ा है। साथ ही अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन का भारत के स्वतंत्रता दिवस पर दिया गया बयान भी छापा। बाइडन ने इस मौके पर कहा था, अमेरिका भारत की इस लोकतांत्रिक यात्रा का सम्मान करता है और उसके साथ खड़ा हुआ है। यात्रा जो महात्मा गांधी के सत्य और अहिंसा के संदेश के साथ आगे बढ़ी है।
अल जजीरा ने सुर्खी दी, As India turns seventy five, there is little to celebrate. Bharat पिछहत्तर वर्ष का हुआ, क्या इसका जश्न सही? अल जजीरा ने अपनी रिपोर्ट में लिखा, भारत सरकार ने बारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाना शुरू किया। इस अभियान में देश को ऊंचाइयों में ले जाने की प्रतिज्ञा ली गई, लेकिन भारत के रिपोर्ट कार्ड को करीब से देखने पर पता चलता है कि देश कई मोर्चों पर लड़खड़ा रहा है। भारत की अर्थव्यवस्था संकट में है और ये संकट कोरोना महामारी से पहले ही था। भारत की जी डी पी सबसे पहले लॉकडाउन के समय उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर के बाद से सबसे कम आंकी गई। अल जजीरा ने इस मौके पर भारत में बढ़ रही अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा पर भी लिखा है। इसमें सी ए ए, कश्मीर सहित भारत में बढ़ रहे हिंदू राष्ट्रवाद का भी जिक्र है। साथ ही भारत के कमजोर होते लोकतंत्र पर भी कई बातें लिखी हैं, जिसमें स्पाईवेयर पेगासस के गलत इस्तेमाल का भी जिक्र है।